करेंगे Redmi के Note 8 के बारे में और हम करेंगे इसका comparison Realme Narzo 10 से जो हाली में लाउंच हुआ है इसी कीमत के अंदर Redmi का Note 8 आपको 11000 के असपास मिलता है और Realme Narzo 10 आपको मिल जाएगा 12000 में तो दोनों में सर्फ 1000 का ही फर्क है जादा खास फर्क नहीं है इस वीडियो में मैं आपको comparison करके आपको बताऊँगा इन दोनों में क्या क्या कमिया है और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए तो वीडियो का आप एंड तक देखते रहिएगा तीके दोस्तों Note 8 के आपको डिस्पले मिलती है वो सवाचेंज की डिस्पले है और इसके अंदर आपको IPS Full HD Plus डिस्पले दी गई है तो डिस्पले के कलर्स में आपको करीब से दिखा देता हूं इसके अंदर आपको काफी अच्छे दिये गया है नौच आलट डिजाइन है डिस्पले के अंदर लेकिन दूसरी तरफ Realme के Narzo 10 में आपको 12,000 में IPS HD Plus डिस्पले मिलती है तो ये मुझे Narzo 10 के अंदर कमी लगी Full HD Plus डिस्पले होनी चाहिए थी क्योंकि कीमत भी काफी ज़्यादा है 12,000 तो डिस्पले के अंदर आपको Quality वाइस वैसे Redmi का Notate ज़्याद अच्छा मिलता है Narzo 10 स इसके लावब दोस्तो Redmi के Notate के अंदर आपको Glass लुक दिया गया है Gorilla Glass की Protection के साथ तो डिस्पले की जो Quality है वो इस Mobile की काफी अच्छी है आपको Scratches की Problem नहीं मिलती लेकिन दूसरी तरफ Narzo 10 में आपको Plastic के Type का ही डिस्पले मिलता है हाला कि उस पर भी आपको Scratches की Problem नहीं म मिलता है लेफ्ट साइड पर इसमें भी सिम के ट्रे दी गई है और उसके अंदर भी आप दो सिम काड़ एक मेमरी कार तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं Redmi के Note 8 में भी नीची की तरफ इसमें भी आपको Type-C Port मिल जाता है नार्जो 10 में भी Type-C Port दिया गया है और दोनों ह अगर आप इस मोबाल से चला सकते हैं यह इसमें जाद अच्छी खुबी है लेकिन दोस्तों Redmi के Note 8 में आपको 11000 में मिलती है 4GB 64GB के इंटरनल स्टोरेज लेकिन Realme Narzo 10 में आपको दी गई है 12000 में 4GB 128GB के इंटरनल स्टोरेज तो स्टोरेज आपको Narzo 10 में जाद अच्छी मि प्रोसेसर और Realme Narzo 10 के अंदर आपको मिलता है MediaTek का G80 प्रोसेसर अगर आप एक हैवी यूजर है तो वैसे दोनों मुबाल्स में आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी लेकिन Narzo 10 आपके लिए जाद अच्छा रहेगा अगर आपको खास वर से PUBG खेलने के लिए आपको एक दिन का बैटरी बैकप अराम से मिल जाएगा बैटरी में वैसे दोनों मुबाल्स सही हैं लेकिन आपको Realme Narzo 10 और ज्याद अच्छा मिल जाता है हाला कि उसमा आपको चार्जिंग में थोड़ा सा ज्यादा टाइम देखने को मिलेगा इस मुबाल के कंपरिजन मे क्योंकि बैटरी उसके अंदर आपको और बड़ी दी गई हैं तो दोस्तो ये सारी खुबिया कमिया है Redmi के Notate में और Realme Narzo 10 के अंदर चली बात कर लेते हैं सबसे में चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए तो दीखिए अगर आपके लिए मेंटर करता है मु अच्छी बैटरी के लिए अच्छी बैटरी के लिए तो दोस्तो देखा जाए तो नोटेट के अंदर आपको दो चीज़ अच्छी मिलती है कैमरे के अलावा क्योंकि कैमरे में दोनों सही है एक तो इसका डिजाइन अच्छा है दूसरा इसके डिस्प्ले अच्छी है क्योंकि इसमा आपको फूल एजडी प्लस डिस्प्ले दी गई है वही दूसरी तरफ रियरल्मी नार्जो टैन के अंदर आपको तीन चीज़ लग रहा है क्योंकि इसमें ग्लास लूख है और डिस्प्ले फूल एजडी प्लस है मेरे लिए यह चीज़ जादा मैंटर करती है सो जैसे मुझे नोटेट पसंद आया आप बताइएगा निचे कमेंट करके आपको दोनों में कौन सच्छा लगा यह चीज़ कमेंट करके ज